आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे about the prokaryote cell. Prokaryote cell का एक ओवरव्यू स्ट्रक्चर, उसके बाद फिर उसका डिटेल करते जाएंगे इस सीरीज में। ओके, जिस सेल बायोलॉजी में हम लोग बहुत सारा वीडियो आ चुका है ऑलरेडी, आप देख चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में भी देखिए। साथ में W W dot nep education dot com पे each and every videos are arranged in a serial way. कहीं यूट्यूब पे आपको प्लेलिस्ट में एक सीरियल वे में वीडियो को फाइंड आउट करना मुश्किल हो रहा है तो नहीं, वहाँ आप उसको कर सकते हैं। ओके, आज ये जो टॉपिक है prokaryote cell, this is the CBSE board में भी क्लास एलेवेंथ के लिए और एनईबी का भी क्लास इलेवन, साथ में कॉमन एंट्रेंस एग्जाम जो नेपाल में एक मेडिकल के लिए एग्जाम होता है उसके लिए और इंडिया में भी NEET के लिए एकदम इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जिस तरह से आप लोगों को पता है जिसमें हम लोग डिस्कस भी करते जाते हैं, तो साथ में जो भी किसी भी टाइप का जो प्रॉब्लम है उसका भी हम लोग डिस्कस करते जाते हैं। ओके, let's come, सब आप विद्यार्थी को स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल nep education पे। मैं अभय कुमार मिश्रा। आज हम लोग डिस्कस करें अबाउट the prokaryote cell. तो है क्या Prokaryote cell को स्टडी करने के लिए, Prokaryote cell इसका गुड रिप्रेजेंटेटर होता है Bacteria. गुड रिप्रेजेंटेटर Bacteria या जिसका सिंगुलर वे में हम लोग कहते हैं बैक्टीरियम, बैक्टीरियम या Bacteria. तो Prokaryote cell का स्टडी करने का मतलब है एक टिपिकल Bacteria के स्ट्रक्चर को अगर हम लोग स्टडी करते हैं तो we know that about the structure of the prokaryote cell. Okay, prokaryote ये एक प्रिमिटिव टाइप का सेल है। सबसे पहले ये स्मॉल इन साइज, ये यूकैरियोट के कंपैरिजन में बहुत ही छोटा होता है, 0.1 माइक्रोमीटर से लेके 5 माइक्रोमीटर इसका एवरेज साइज होगा। जबकि हम लोग पढ़ेंगे यूकैरियोट सेल में, यूकैरियोट सेल का साइज एक एवरेज में 10 माइक्रोमीटर से 100 माइक्रोमीटर में जाता है। एवरेज साइज का बात करते हैं तो Prokaryote cell eukaryote cell के कंपैरिजन में it remains the small in size, size में छोटा होता है, लेकिन इसका जो डिवीजन होता है वह faster than the eukaryote cell, faster than eukaryote cell, क्योंकि छोटा भी है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर भी नहीं है। यहाँ पे there is the division happen in the very fast way over there. Okay, तो this is happen prokaryote cell का। इसका जब हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं तो एक टिपिकल Bacteria का अगर हम लोग स्ट्रक्चर देखें तो क्या सब मिलता है उसको आज ओवरव्यू करते हैं, फिर अगले वीडियो में एक एक जो पार्ट इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग एक्सप्लेन करते जाएंगे। सबसे पहले क्या है, जो सबसे बाहर देखेंगे तो कैप्सूल होगा, लेकिन एक बेस से लेके चलते हैं हम लोग। इसमें आपको सेल है तो सेल मेम्ब्रेन होगा, सेल मेम्ब्रेन में इनफोल्डिंग्स मिलता है हम लोग को, इनफोल्डिंग्स मिलेगा यहाँ पे।
और this infoldings cell membrane में है, this is the cell membrane over there, okay, ये सेल मेम्ब्रेन है। तो सभी सेल में जानते हैं हम लोग there is the membrane is there, यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन हो गया। इस सेल मेम्ब्रेन पे यहाँ पे होता है क्या, जो सेल मेम्ब्रेन से ही अटैच होता है, there is the respiratory chain, इसको हम लोग रेस्पिरेटरी चेन कहते हैं, या कहिए रेस्पिरेशन के लिए जो एंजाइम्स होता है these remain present attach with the plasma membrane, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच होता है, respiratory chain over there, okay. इस तरह से ये पूरे हम लोग बढ़ लेते हैं, ये रेस्पिरेटरी चेन ओवर देयर, चारों तरफ ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन या इसके सेल मेम्ब्रेन के इनर सरफेस से ये अटैच होता है। It is the site for the respiration, respiration का साइट है। एक और स्ट्रक्चर है रेस्पिरेशन का साइट जिसको हम लोग एक्सप्लेन भी करते हैं, करेंगे। This one happen, इसको आप लोग जब तक मैं इसको बढ़ रहा हूँ, if you are the first time on the this channel you can subscribe it. ये हो गया respiratory chain, cell membrane. Cell membrane में ये इनफोल्डिंग्स होता है, ये भी आते हैं बाद में, ये क्या है। अब यहाँ पे होता है क्या है, इसके बाहर होता है there is the presence of the cell wall, दूसरे कलर से रिप्रेजेंट करूं तो यहाँ होता है there is the presence of the cell wall, लेकिन सेल वॉल ये Bacteria के शेप को भी डिटरमाइन करता है, हाई ऑस्मोटिक प्रेशर को पनी सॉरी हाई ऑस्मोटिक प्रेशर को भी ये वेयर करता है, नियर अबाउट ट्वेंटी एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक झेल सकता है ये। Is it clear? लेकिन प्लांट सेल में भी हम लोग पढ़ते हैं सेल वॉल, तो प्लांट सेल का जो सेल वॉल होता है that is made up of the cellulose, याद रखिएगा प्लांट सेल का सेल वॉल जो होता है वह बना होता है सेल्यूलोज का। लेकिन यहाँ Bacteria में जो ये सेल वॉल है ये बनता है पेप्टाइड, पेप्टाइडोग्लाइकोग्लाइकेन, पेप्टाइडोग्लाइकेन का बनता है ये। ये मुरामिक एसिड और ग्लूकोज एमिन का मिक्स होके अल्टरनेटली अरेंज होता है। मुरामिक एसिड और ग्लूकोज एमिन क्या क्या होता है पेप्टाइडोग्लाइकेन में, muramic acid, muramic acid and glucose amine, ये दो अल्टरनेटली अरेंज होके बनाता है पेप्टाइडोग्लाइकेन, जिसका बनता है cell wall of the bacteria. Okay, तो Bacteria का जो सेल वॉल है it is not made up of the cellulose, it is made up of the peptidoglycan. लेकिन एक Bacteria याद रखिएगा, यही सब क्वेश्चन निकलता है, माइकोप्लाज्मा, जो mycoplasma doesn't have the cell wall, माइकोप्लाज्मा जिसमें सेल वॉल नहीं होता है, याद रखिएगा, ये, ये cell wall less bacteria mycoplasma, इसमें सेल वॉल नहीं होता है। ये एकदम इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है ये। तो this is the cell wall जो कि बनता है पेप्टाइडोग्लाइकेन का, पेप्टाइडोग्लाइकेन का। अब होता क्या है, इसके ऊपर if you are observe over there, इसके ऊपर होता है ग्लाइकोकैलिक्स, जो कि NEET में पूछा हुआ क्वेश्चन भी है, या उसको हम लोग कहते हैं that is the what capsule. इसके ऊपर फिर एक स्लाइमी मोल्ड का लेयर होता है जिसको हम लोग कहते हैं capsule. Okay, this one is the capsule और ग्लाइकोकैलिक्स कहते हैं इसको, ग्लाइकोकैलिक्स। ओके, ये NEET में पूछा हुआ क्वेश्चन है जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। This is the capsule over there, capsule होगा यहाँ पे। तो इसके सबसे बाहर अगर हम लोग देखते हैं तो there is the presence of the what capsule, उसके बाद मिलेगा आपको सेल वॉल, फिर मिलेगा there is the cell membrane. इसी सेल मेम्ब्रेन से इसमें मे बी वन और two flagella use to come out, एक या दो या मेनी फ्लैजला भी बाहर आ सकता है। There is the flagella. अगर ये दोनों एंड पे फ्लैजला रहता है, एक दो है, अगर दोनों एंड पे है तो ऐसे फ्लैजला के अरेंजमेंट को हम लोग कहते हैं पोलार। यस, जो अगर flagella end of the bacteria पे तो उसको कहते हैं पोलार। मेनी फ्लैजला भी हो सकता है, और पूरे अगर अरेंज है फ्लैजला ओवर देयर तो इसको हम लोग कहते हैं पेरीट्राइकस। वो अरेंजमेंट अगर फ्लैजला पूरे बॉडी में अरेंज है तो उस अरेंजमेंट का नाम दिया गया peritrichous. If the flagella remain arrange at the both end, दोनों एंड पे अरेंज है तो इसको हम लोग कहते हैं पोलार। यस, चाहे वह एक एंड पे हो, एक ही फ्लैजला है एक एंड पे तो भी पोलार, दो फ्लैजला है दोनों एंड पे है तो पोलार, मेनी फ्लैजला है और पूरे सेल में यूनिफॉर्मली अरेंज है तो इस अरेंजमेंट का नाम देते हैं हम लोग पेरीट्राइकस। ओके, इसके बाद इसमें और भी आपको मिलेगा दैट इज द वर्ड, कुछ इसमें से निकला हुआ रहता है दैट इज द पाइला, कुछ बड़ा होता है फिम्ब्री, ये इस तरह से ये निकला हुआ रहता है that is the pila and phyla and fimbriae. Yes, this one happen. इस तरह से मैं अल्टरनेटली अरेंज किया, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है अल्टरनेटली ही अरेंज हो, एक बड़ा एक छोटा लाइक दिस, कुछ बड़ा हो जाता है कुछ छोटा हो जाता है। तो इसको हम लोग कहते हैं दिस इज द वर्ड जो लार्ज इन साइज है लेकिन फ्लैजला से कंपैरिजन में ये छोटा होगा। फ्लैजला का कंपैरिजन कीजिएगा उससे स्मॉल इन साइज होता है ये।
Okay, जो ये बड़ा अरेंज है, this is the, it is called P I L I, pila पढ़ते इसको। एंड जो छोटा है इसको हम लोग कहते हैं फिम्ब्री। इसका भी यूज हम लोग पढ़ेंगे, डिटेल करेंगे इसको, फिम्ब्री। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है इससे। तो that is the pila and another is the word fimbriae. तो दिस इज द नेम, याद रखने के लिए कौन छोटा कौन बड़ा। एकदम छोटा है लेकिन साइज में बड़ा है, राइट। लोग कहते हैं ना लंका में सबसे छोट उनचास हाथ, तो देयर इज द वर्ड, जो नेम स्मॉल है तो साइज बड़ा है, याद रखिएगा। तो ऑटोमेटिकली नेम बड़ा है तो ये स्मॉल इन साइज है। इसके बाद अब इसके अंदर जब हम लोग आते हैं इन Prokaryotic cell के अंदर, मीन्स Bacteria के अंदर, तो दिस इनफोल्डिंग जो हम लोग दिखे इसको कहते हैं मीजोजोम। ये मीजोजोम, इससे कभी-कभी डीएनए भी अरेंज होता है, that is the remain attach. लेकिन बैक्टीरियल सेल Prokaryotic cell में सिंगल या ज़्यादा भी होगा, लेकिन there is the circular DNA over there, जिसको हम लोग नेम देते हैं न्यूक्लियाइड, इसको कहते हैं इसको न्यूक्लियाइड के सर्कुलर डीएनए होता है। इसमें you can get there is the ribosome, seventy S ribosome होता है। ये free in the cytoplasm, cytoplasm में फ्री अरेंज भी होगा या ये ग्रुप में भी मिलता है, तो दैट इज द पोलीजोम्स। वही राइबोसोम को हम लोग पोलीजोम्स कहते हैं। And it remain attach together by the mRNA, yes, messenger RNA से अटैच है। तो ये अगर सिंगली है तो this is the what free in the cytoplasm ribosome. If it is the remain in the group over there, तो इसको हम लोग कहते हैं पोलीजोम। और ये एक दूसरे से बंधा हुआ है पोलीजोम में by the one type of the RNA, that is the mRNA, messenger RNA. ये हो गया फ्लैजिलम, फ्लैजिलम सिंगुलर होता है फ्लैजिलम, प्लूरल होता है फ्लैजिला। इसके बाद है इसमें there is the presence of the cytoplasm, cytoplasm आपको मिलेगा। In this one you can get the many granules over there, granules भी मिलता है इसमें, जो कि इसका स्टोर्ड फूड है, that is the we can get the granules. Membrane नहीं होता इसमें, this is the granule over there.
Okay, in this one you can get कुछ में इंटरनल मेम्ब्रेन सिस्टम भी होता है। यस, फोटोसिंथेटिक Bacteria में क्रोमैटोफोर भी मिल जाएगा, इसमें क्रोमैटोफोर मिलता है। जो फोटोसिंथेटिक Bacteria है उसमें क्रोमैटोफोर्स मिल जाएगा हम लोग को। और इस प्रोकैरियोट सेल में दिस न्यूक्लियस, जो ये डीएनए है, न्यूक्लियोइड है, it is not bonded by the any membrane. और मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर यहाँ mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum ये सब नहीं है। Is it clear? So this is happen some of the structure of the prokaryote cell. अगर Prokaryote cell का एक ओवरव्यू स्ट्रक्चर हम लोग देखें तो इस टाइप का स्ट्रक्चर नजर आता है। ओके, नेक्स्ट क्लास में अब एक एक को हम लोग डिटेल करेंगे, दैट इज द मीजोसोम्स को डिटेल करेंगे, न्यूक्लियोइड को डिटेल करेंगे, उसी तरह से ग्रैन्यूल को भी डिटेल करेंगे, राइबोसोम का भी डिटेल करेंगे, साथ में capsule, cell wall as well as cell membrane को भी डिटेल करते जाएंगे। क्या है फाइला, क्या है फिम्ब्री, क्या है उसका क्या फंक्शन है, all these things we are going to be the explain in the next video. साथ में जो पूछा हुआ क्वेश्चन है उसको भी हम लोग डिस्कस करते जाते हैं, तो एक एक पार्ट को लेंगे और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन अभी तक प्रीवियसली पूछ चुका है डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में either from the India and Nepal, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। Thank you very much, see you in the next video.